Hi, I am Sushmita Banerjee. जैसे कि आपको पता है, मैंने इंट्रोवर्ट के पावर के ऊपर एक वीडियो बनाई थी। उसका मतलब ये नहीं कि extrovert के पास कोई पावर नहीं होते या वो बुरे होते हैं। तो आज मैं आपको एक्सट्रोवर्ट्स के 5 फ़ायदे बताती हूँ। अगर आप एक मोबाइल एडिक्ट हो तो मेरे पिछले वीडियो को ज़रूर देखना, वो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगी। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। कम्युनिकेशन, ये पॉइंट काफ़ी ऑब्वियस है। एक्सट्रोवर्ट्स बात करना बहुत पसंद करते हैं और यही वजह है कि वो किसी से भी बात कर लेंगे, चाहे वो उन्हें जानते हो या नहीं जानते हो। तो इसलिए उनका कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा होता है और इसलिए उन्हें ग्रुप में रहना बहुत पसंद भी होता है। हैप्पी गो लकी, जो दिल में वही जुबां पे। जैसे कि एक्सट्रोवर्ट्स के दिल में जो भी होता है वो बोल देते हैं, वैसे ही उनको जो भी करना है वो करते हैं, इसलिए वो हैप्पी रहते हैं। एंटरटेनर, ज़्यादातर एक्सट्रोवर्ट्स बहुत फनी होते हैं और अगर फनी ना भी हो तो उनकी वाइब ऐसी होती है ना कि जो भी उनके आसपास रहता है वो खुश हो जाता है। यही चीज़ उनको एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में काफ़ी कामयाब भी बनाती है। क्विक, तो एक्सट्रोवर्ट्स काफ़ी शार्प होते हैं। उनसे कुछ भी पूछ लो वो फटाफट जवाब दे देते हैं और फटाफट एक्शन भी लेते हैं। सेंटर ऑफ अटेंशन, तो उनकी यही सारी खूबियों की वजह से वो सेंटर ऑफ अटेंशन में रहते हैं और उनको ये पसंद भी होता है। हर चीज़ में आगे रहना उनको बहुत पसंद होता है और इसलिए वो ज़िंदगी में काफ़ी कामयाब होते हैं। एक्सट्रोवर्ट्स के बारे में मैं लास्ट में ये कहना चाहूँगी, उनकी हंसी को उनकी कमज़ोरी ना समझो। ये हंसी लाखों को पिघला देती है। अगर दुखी हो तो extrovert के पास जाके देखो कैसे आपके चेहरे पे हंसी आ जाती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट ट्यूसडे और सैटरडे को। अलविदा एंड लव योरसेल्फ।